साथियों, आज भगवान शीव का पुरिय दिन सुमवार है, आज विक्रम सम्वत दोहजार अठतर मार्ग सिश्च शुकल पक्ष दसमी तिथी एक नया इतिहास रत रही है और हमारा सोभाग्य है कि हम इस तिथी के साक्षी बन रहे हैं, आज विश्वनाध्धाम अकल्पनिय अनंत उर्जा से भरा हुआ है, उसका व्यभाव विश्टार ले रहा है इसकी विशेस्था आसमान छू रही है यहां आसपास जो अनेक प्राचिन मंदिर लुप्त हो गए थे, उन्हें भी पुनस्थापित किया जा चुका है बाबा अपने भक्तों की सद्यों की सेवा से पसंद हुए हैं, इसलिए उन्होंने आज के दिन का हमें आशिर्वाद दिया है विश्वनात धाम का एक पुरा नया परिशर एक भव्वे भवन भर नहीं है यह प्रतीक है हमारे भारत की सनातन संस्क्रिपी का यह प्रतीक है हमारी आध्यात्मिक आत्मा का यह प्रतीक है भारत की प्राचिंता का, परंपराओं का, भारत की उर्जा का, गतिशिल्ता का आप यहाँ जब आएंगे तो केवल आस्था के ही दर्शन होंगे ऐसा नहीं है आपको यहाँ अपने अतीद के गवरव का एहसाथ भी होगा कैसे प्राचिंता और नमिंता एक साथ सजीव हो रही है कैसे पुरातन की प्रेनाएं भविश्य को दिशा दे रही है इसके साक्षा दर्शन विश्वनात धाम परिसर में हम कर रहे हैं साथियों जो मा गंगा उत्तर वहिनी होकर बाबा के पाउं पखारे काश्य आती है वो मा गंगा भी आज बहुत प्रसन्न होगी अब जब हम भगवान विश्वनात के चर्णों में प्रणाम करेंगे ध्यान लगाएंगे तो मा गंगा को स्पर्ष करती हुई हवा हमें स्नेह देगी हमें आशिरवाद की और जमा गंगा उन्मुक्त होगी प्रसन्न होगी तो बाबा के ध्यान में हम गंग तरंगों की कलकल गंग तरंगों की कलकल का दैव्य अनुभव भी कर सकेंगे बाबा विश्वनाथ सब के है, मा गंगा सब की है, उनका अशिरवाद सब के लिए है लेकिन समय और परिस्थितियों के चलते, बाबा और मा गंगा की सेवा की ये सुलत्ता मुश्किल हो चली यहां हर कोई आना चाहता था, लेकिन रास्ताओं और जगर की कमी हो गए थी बुजुर्गों के लिए, दिव्यांगों के लिए, यहां आने में बहुत कठिना ही होती थी लेकिन अब विश्वनाद धाम परियोजना के पूरा होने से, यहां हर किसी के लिए पहुंचना सुगम हो गया है हमारे दिव्यांग भाई बहन, बुजुर्ग माता पिता, सीधे बोर्ड से जेटी तक आएंगे जेटी से घार तक आने के लिए भी एसकेलेटर लगाए गए हैं, वहां से जीधे मंदिर तक आ सकेंगे संकरे रास्तों की बज़से दर्शन के लिए जो घटों का घंटों तक का इंतजार करना पड़ा था जो परेशानी होती थी, वो भी अब कम होगी पहले यहां जो मंदिर छेत्र केवल, केवल तीन हजार वर्ग फिट में था वो अब करीब करीब पांच लाख वर्ग फिटका हो गया अब मंदिर और मंदिर परिसर में पच्चास साथ सत्तर हजार सद्दालू आ सकते हैं यानि पहले मा गंगा का दर्शंस्यार और महां से सीधे विश्वना धाम यही तो है हर हर महादेश और वे तो है यह कर सकते हैं झाल झाल